गुड मॉर्णी एवड़ी, स्टेंडर फर्स, सब्जेक्ट इंग्लिज, चैप्टर त्री, सेव वॉर्टर, ये चैप्टर आपका कम्प्लीट हो गया, इसके टिक्टर करेक्ट आंसर करवा दिये, हार्ड वर्ड्स करवा दिया, कम्प्लीट सेंटेंस करवा दिया, अभी ने एक आपको इसका सेंटेंस करके बताया है, दुसरों को करने है, जो मैं आज आपको करवाँगी, ये बच्चा क्या कर रहा है, रो रहा है, ये बॉछ है, तो, कोजन डांस कर रहा है. तो they are dancing. यह क्या कर रहा है? तेर रहा है. तो he is swimming. यह क्या कर रहा है? रीड कर रहा है. तो he is reading. यह क्या कर रही है? पानी पी रही है. यह girl है. तो she is drinking. ठीक है? यह आपके picture जो fill up करने थे मैंने आपको करवा दिये अभी है ना पानी के बारे में few sentence आपको few lines लिखनी है जो मैं आज आपको board पे करवाँगी ठीक है water number one water is a precious gift by God to us ये महत्वपूर ग्रीप अपने को भगवान ने दिया है number two the waste of the water of oceans is very salty ये समुद्र का पानी और ocean का पानी क्या होता है खारा होता है जो पीने लायक नहीं होता the water of oceans is very salty ठीक है next rain is the main source of water ये को लेक्स है rivers है इस पानी जो जहां से पानी अपने होता है rain is the main source of water number four water is very important to us पानी हमारे लिए बहुत important है we cannot live without water हम पानी के पीना नहीं जी सकते number six we need water to drink take a bath हमको पानी की जुरुत ना पीने में नहाने में खाना बनाने में clothes wash करने में means extract बहुत से में यूज करते हैं पानी के बिना हम नहीं जी सकते ठीक है seven number do not waste water हमको पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए उसको सेव करना चाहिए पानी को बचाना चाहिए यह आपके few sentence हो गये हैं आपको यह learn करने हैं और classwork की बुक में और